कर्शी शाप आप शिनेगर में रहते हैं तो जो जबन कश्मीर का जो मसला चल रहा है आप उसको कैसे देखते हैं जो किस तरह की वहां पर पॉलिटिक्स है और किस तरह का वहां पर जो सेपरिटिस्ट है उनका क्या रभी है देखें पहली बात तो यह कि मसला क्या है मसला कश् ह collect a new station हुई है मतलब theory यह सारा मस्ला जूवी है इसको बात्चीत के अलावा और कोई रस्ता नहीं अब ह doubt पाकस्तान ने चार जव्स हालनी हुआ नहीं यह जंग से हो सकता है उसताव पाकस्तान की जो तर्की आए वो सारी तबाव जाएगी, दो सदियां तन तबाव हो जाएगी, बेदोर रखनी मुलग है। इसलिए हम यह समझते हैं कि इस मसले का हाज बातचीत के जरी है। रही बातचीत के जरी है, क्या हाज जी है। वो जब टेबल पे बैठेंगे तो वहाँ ही निकलेगा। पाकस्तान क्या है, क्श्मीर के मौकुफ क्या है। क्या हम सब का इकटे कोई मौकुफ बनता है कि नहीं। मैं यह समझता हूँ उसके लिए जन्दिस्तान सब को इंट्रकश्मीर डैलाग का बंदबस करना जाए। पार, पार, गिल्गत, बलतस्तान, पियोके, लड़ा, जमू, क्श्मीर इन सब को एक इंट्रकश्मीर डैलाग की सहुलियतें पैदा करने चाए। ताकि हम एजर रियासत जमू क्श्मीर यह सूचे हमने करना क्या है। एक तो यह बात है। दूसरी बात जहां तक देखें वहां पे जो सियासत की तश्दुद की बात है। तश्दुद के आम क्श्मीर इसके खलाफ है। टोटल तश्दुद के खलाफ है। उसके तश्दुद का शिकार हुए है। गरीब लोग तश्दुद का शिकार हुए है। गरीब लोगों का मसला अब बताए हुरियत है हुरियत आज वो कह रही है जी गहर मशुरूत बात करें हम यह समझते हैं कि जब पारलिमानी वफद आए था उस वकद जो उसको दर्वाजे बंद कर दिया था वो किश्मीरी तहजीब के में खिलाफ था इसलाम के खिलाफ भी थ और उसके बाद को जो दूसरा है गहर सरकारी वफद है उनके साथ बाती थी और उसके बाद आज ही कह रहे हैं कि दर्वाजे बंद कर रहे हैं जाला कि वही एमपीज किश्मीर में जो कोई भी स्कूर्टी जाती होती थी उसके लिए वही ज़्यादा लड़ते थे पारलिमे कि जी आप गहर मश्रूद बात करें इसके पीछे फलस्फ़ा क्या है फलस्फ़ा ये है कि पाकस्तान पर दवाब बड़ा है नसरिफ अमरीका का अमरीका का दवाब तो एक बात है चैना और ब्रिक्सिट ने उन्होंने चैना और रेशिया ने एलान कर दिया कि ये टेर्रिस खत्म करो और लशकर को उसको सब को टेर्रिस करार दिया और पाकिस्तान इतने बड़े तीन ताक्तों को वोल्ड की ताक्तों को इग्नोर नहीं कर सकता है उन्होंने इशारा दे दिया उनको क्योंकि जोरियत जो है वो हिज मास्टर्स वाइस है वो पाकिस्तान के वो है अप अगे तक हाल किये क्या है? आज जो एनाय में उनको पकड़ा है और आप उनको पता चला है आग होती क्या है? जब गिलानी साथ का दामाद मुखतलिफ लोग है वो उनकी घर में भी दबाओ है कि ये क्या हो रहा है? सवाल यह है कि आम कश्मेरी को बदनसीबी है आम कश्मेरी यह नहीं समझता कि जो हमें तशद्दुत मिसाल के तोर पे सलावदीन हैं सलावदीन के फांच बेटे कोई डॉक्टर है कोई टेक्निकल है कोई क्या है सब सरकारी नोकरी करते हैं उनकी दो बेटियां वो भी टीचर हैं गिलानी साब के दो बेटे दोनुस मुलाजिम है एक ड मौंबर दोजार सोला मैं उन्होंने वो ले ली दूसरे लोगों को कहते हैं सरकारी नोकरिया छोड़ो सकूल बंद करते हैं अपने बचे पाड़ रहे हैं सकूलों को जलाते हैं यह तो खुद खुरियत के लोगों नहीं कहा है यह तो मैंने कहता हूं यह तो उन्हें सिटिं में वो क्या मसले कश्मीर हाल करेगी वो कौन से कश्मीरियों के हम दर्द होंगे बात यह भाई वहां पर डराया जाता है खौफ मुपतला हम यह कहते हैं डिबेट करने दो हम यह कहते हैं लोगों को अजाद छोड़ दो लोगों को बात करने दो लोग बात करेंगे उन से सुन अपना नहीं दे रहे हो मेरे साथ नहीं दे रहे हो कहता है जी हम आपके दिल जान साथ है लेकिन शाम को अगर क्विस्टोल वाला गारा आगया हम क्या करेंगे हम तो बचे वाले है याने खुरियत ने खौफ के जरीए पाकिस्तान के खौफ के हिजब के होफ के लेक्कर के होफ के जरीये अपनी सियासत कर रहे है यह जरा होफ को हटा दे ना आए डिबेट करें तो सही पता चले इनकी दस मिनट भी निकले गे नहीं इनकी पास अर्गोमेट ही नहीं हुआ थे वो सुब्धार मेजर और कैप्टेनों के उस पे बात करते है यह उनके जादा से जादा उनी का उनी की बात बोलते हैं दुनिया में कोई ऐसा मुलक है जो हमें पाकस्तान के जंडे लहराने पे जो हमें आयसे के जंडे लहराने पे हमेरा साथ देंगे जो हमें तशुद्द की बिन्यार पे और फिर सबसे बात बड़ी देखे आप बच है वो क्या कहता है वो उनको कहता है तुम तो यह सैसी मसला नहीं है यह तो मख़भी मामला है क्योंकि इनों नहीं ही बताया है उनको कि यह जहाद है वो जहाद गरीब के लिए क्यों है गरीब के बचे क्यों मरते हैं गरीब की आउरत क्यों बेवा होती है गरीब के बचे क्यो होती और इंदिया की जिसके खिलाफ हैं एंडिया के इनके साथ जो आजुए चयदाद वगयरा क्यों कहां से आई है हमारे साथ रहतें वह का से आई हुं कि हम तो यूरॉप में 20 साल मेहनत करते हैं ये जो वही पर रहे हैं जोनों ने कोई काम भी नहीं किया डंग से कभी जिन्दगी बार, तो यह क्या है, यह कशमीरियों के शहीदु पर, कशमीरियों की लाशन पर, रोटी कमाने का तरीका है उनका, रहे बाद, बताया ना, डिपेंट करें न, हम तो यह कहते हैं, हां जी कशमीर का मसला है, यह लेकिन इस मसले को आप बंदूख से ताई नहीं करेंगे टेरोरिजम से ताई नहीं करेंगे अब नया सिस्टम है पहले भी अपना नेशलिस्ट और जमात लड़ते थे एक दूसरे को मारते थे पचास-पचास आदमियों की लाशे उठाई जाती थी सणकों पर आज जो है ना आज अब जाकिर मुसा के खिलाफ जो है ना हिजब मुझाहदीन ने डिगरी कर दी कि ये गदार है ये जासूस है ये जासूसी करता है इसी ने पकड़वाए है ये क्या है कल तक तक जाकिर मुसा तुमारा आदमी था आज उसने तुमारे साथ इक्तिलाफ किया तो तुमने उसको गदार करार दिया है यही सब गदारों की दलील है जिनको यह गदार कहते है इक्तिलाफ इन से करो सच इन से बोलो अपनी दिमाग के बारे में कोई बात करो दिमाग से कोई बात करो खुरियत वाले उसको गदार करार देते हैं पाकिस्तान की बात न करो उनकी चम्चागीरी न करो तो आप ये गदार करार देते हैं कोई सची बात हिंदुस्तान के हाक में चली जाए उसको ये गदार करार देते हैं कोई डैला की बात करो उसको ये गदार करार देते हैं कोई अर्गुमेंट की बात करो मेरे मेरे आर्टि कि प्रिकल्बि एक सत्र भी और्गोमेंट कि सिवा नहीं है लेकिन यह अर्गोमेंट नहीं करते यह इंज्जाम लगा देते यह किसी को एजेंट करार देते किसी को कदार करार देते कि उसकर नेटीज़ कही निकलता उस मरे कितopen लोग यह और वूज जो हैं फैक्ट फैक्ट पे ये बात नहीं करते हैं ये सारी जी से तो सिधी सा गातका है पहला जो हम पहे हम्ला किया है कि ऊ corda अ जिसमर्ले की आज हारा किया स्ट्र्वक्रा तो हम यर तो हमन्दर से बात होजा मेरे महाराजा derived हर्यों होते हैं रहां अनुसान सब्सक्रार इनकी साथ चंद वकील है जुनको खुद पता ही नहीं है कि कश्मीर का मसला क्या है तारीक का पता ही नहीं है इग्नोरनिस है बे इंतिहा इग्नोरनिस है कश्मीर के लोगों को दलाइल का पता नहीं है तनाजे का पता नहीं है कि असल मसला क्या है बस एक हंदुस्तान की नफर ब्लत पे उन्होंने काई किया है कि अधा किया है लोगों को फैक्ट का पता नहीं होता है TV उसका नेतिजे है मैं आप एक मिशनाल बता हूं एक लाल-चोग में लाश मतलब एक बंदा दोड़ते जोड़ते वो दिर्याओं में गिर गिया उसकी लाश निकाली गी उसका जनाजा पढ़ा गिया हंदुस्तान की फोज ने इसको मार दिया वगयरा वो देखा तो वो एक हिंदू था और जब बागते बागते वो पानी में गिया उसकी तो जगर जनाजे पढ़े गी बाद में पता चला ये में पुरे पाकस्तान का है दलील फैक्ट्स इस पर कोई बात नहीं करता और जब कोई ये बात करता है वो इनका दश्रश्मान चाहता है एक कि मैं को ये समझता हूं कि देखिए सबसे बड़ी बात है कि इस गन से कुछ नहीं होगा मैं खुद मैंने पहले गान उठाया था। मैं भी टीनेज़ था। मैंने वह कारणाम ले कियाए, इसी ने किया आज तकude को नहीं है। लेकिन सवाल फिर वही है। कि मैं क्यों नहीं इसमेरा। क्योंकि यह रासता ही नहीं है। यह रास्ता इंटरनेशनल तोर पर रद हो चुका है यह सेवन्टीज का दोर था जब गन को समझा जाता था इसी के रास्ते से अजादी बिलेगी पहले बात यह कि कश्मीरियों को चाहिए क्या है अगर आपने गन उठाना है उसके लिए एक तंजीम होती है मनज़र उसके लि को तबाब औरबात करवाया आज यतीम दर्बदर होते हैं आज वो बीक मांगते हैं आज बेवाए उनका कोई रूजी नहीं है जरिया नहीं है तो यह कौनसी गुरियला जंग हुई यह कौनसी कोमी आजादी की जंग हुई यह कैसी जंग लड़ी गई हमारे कश्मीरियों पर कैसी जंग दोपी गई जिसमें हम मरती जा रहे हमारे कोई तालीम का सिस्टम फिफस्टम चलाया जा रहे हमारे बच्चों को यतीम उब को तालीम नहीं दी जा रही बेवाओं का कोई पुर्सान प्रिसान बाने का कोई हाथ के काम करने का कोई प्रकी बनाई है कोई यतीम जो बचए हुए उन बनाए आप उनके पास फीस है सकूल की। यह सारा चीजा यह तो हमने बच्छों को समझा ला है। यह यंग लोग होते हैं इनका बच्छों का जसके टीनेज में ने से बड़ी अतर्नाफ होती है वही टीनेज है हिए। कोई उसके लिए और जाता है, कहते हैं पाकस्तान हमारा हम जीनी की पाकस्तान मरें इंगे पाकस्तान तो आज़ादी किदर गई फिर है पाकस्तान ये खुद हमारे मुल्ख पर कंबसा किया हुआ गिलगतबलतस्तान की उसके पास भी 55,000 गुराम हमील है उसकी बात क्यों नहीं पूछते हैं? वो जब जुब कर रहा है, अब बाबा जान गिलिगत का एंद में, बद्म कानाई है, चैलिस साल उसके सातिओं को जजार मिले हैं, उसकी बात क्यों नहीं कर रहे हैं? सृरीरिद गरोन कोई गरिफतार हो जा। तो वो जुम है पाकिस्तान में इसी बात में कोई आजादी के नाम पर जलुब गरिफतार हो जाए उसकी कोई फिकर नहीं उसकी कोई परेशान नहीं ये कैसे लोगों के नुवाइदे है हम लोगों को देखें या तो कश्मीरियों को अपनी नसल तबाह करवानी है या तो हमें डिबेट करके कि यह सोचना है यह पूछना है यह कहना है अपने आप से भी और लोगों से भी हम कहां जा रहे हैं अपने अपने आप से भी और लोगों से भी हम कहां जा रहे हैं What is the result of 27 years of this struggle if this was a freedom struggle आप याद रखें मैंने 1991 में एक आर्टिकल लिखा था आप से अपना सिवल डिसर्ब्स लेकिन करते हैं उसके साथ पथर भी चल रहा है उसकी साथ वो चल रहा है और आप यह देखें मैं यह लोगों को पूछना चाहता हूँ हम कहां खड़े हैं दुनिया का कौन सा मुलक हमारे साथ खड़ा है पाकिस्तान दू ऐसे नहराबाज लगा रहा है क्योंकि उसकी तो आइन में लिखा हुआ है यह नहीं लिखा हुआ है कि अगर फैसला करेंगे कश्मीरी इलाग का कहते हैं जब कश्मीरी पाकिस्तान से इलाग का